हेलो एवरीवान वेलकुम बैक तो आर यूट्यूब चैनल स्टडी मंत्रा मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर मांसी मिश्रा आड वी आर मीटिंग अगें आफ्टर वेरी वेरी लॉंग ताइम आप सभी के माइन में होगा कि कहां चली है माम वीडियोज नहीं आ रहे हैं पहले तो दिन में दो-दो वीडियोज फिर एक एक वीडियोज और इस समय तो लगता है माम छुट्टी पे चली हैं तो ऐसा कुछ नहीं है थोड़ा मेडिकल इशू था घर में तो आप सब ठीक ठा है तो आज से हमारी वीडियो सीरीज एक बार फिर से स्टार्ट होने वाली है अब आए हैं तो आपके कुछ डाउट्स तो क्लियर करके जरूर जाएंगे आप सभी के मन में यह डाउट होगा कि यार तोड़े इस 15 जैन्वरी एंड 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 विश्यू आपी इंडियन आ आपको यह पता होना चाहिए कि हम कौन से स्पेशल डे कब मनाते हैं अब आए हैं तो एक्जाम से रिडेटे कुछ ना कुछ तो बात करेंगे ही हमारे MNS में इंपोर्टेंट डेज ओव द इयर भी पूछे जाते हैं यानि यू शुड नो देट विच डे इस सेलिब्रेटे इसके अलावा अब आज क्या डिसक्स करने वाले हैं काफी टाइम से आपके मन में ये डाउट होगा कि अब तो पंदरा जनवेरी भी हो गई है अब क्या अभी तक तो नोटिफिकेशन ओफिशल साइट पे रिलीज नहीं हुआ है कब आएगा MNS 21 के एक्जाम का नोटिफिक और दोस क्वेशन मार्क्स 15 जनवरी हो चुकी है और अभी तक ओफिशल साइट पर कोई भी नोटिफिकेशन MNS एक्जाम के लिए रिलीज नहीं हुआ है फॉर दे इयर ओफ 21 आप गूगल करते हैं आपको कई साइट एक्सपेक्टेड डेट दिखाती हैं एक्सपेक्टेड एक्जाम डेट दिखाती हैं और आप अकसर उनसे कन्फियूज हो जाते हैं इन सब चीजों से भढ़िया है I am telling you the official website of Indian Army that is www.joinindianarmy.nic.in This is the official website of Indian Army where they update their all the notifications वहां पर आप जाएंगे इस website पर आप जाएंगे I will update this website in our description box also you can go to the description box and click on the link to the website on this website you will get every update, you will see a different heading about Eminence Entries you will click on that link so you will open a list and there will be all recent notifications there so different different Google करके different different sites पे जाकर confused होने से अच्छा है कि आप official site को visit करें और time to time update रहें कि notification आया है या नहीं अगर अभी तक notification नहीं आया है तो notification आएगा कब 15th January हम cross कर चुके हैं अब notification आने की संभावना फेप के first week तक है या फिर फेप के mid of the February यानि 15th February तक आपका notification रिलीज हो सकता है अब अगें a question mark की exam कब कंड़क्ट होने की संभावना है तो exam can be conducted in the month of May में आपका पहले भी जब CBD होता था तो आपको March April एक expected month बताया जाता था exam के लिए इस बार थोड़ा सा डिले करके हम में मान कर चल रहे हैं यानि in the month of the May your exam can be conducted ये आपको एक बहुत important information है जो आपके दिमाग में रखकर चली है हम January already cross करने वाले हैं यानि 15th January month लगा और गया time पलक जपकते बीच जाता है और आपको पता भी नहीं चलता February March April you are left with the three months only so you have to start your preparation accordingly अगर आपने अभी भी MNS 21 के लिए prepare करना इस्टार्ट नहीं किया है तो sorry my dear aspirants you are lacking something अगर आपका अभी भी यही पैटर्न है कि यार जब notification आएगा तब पढ़ना इस्टार्ट करेंगे तो dear aspirants you are not going to deal with the questions in the examination why because everyone has witnessed the level of question paper in the year of 2020 it was of a good level यानि जो बच्चे expect करते थे कि question paper काफी easy बनने वाला है उन के लिए 2020 का exam काफी shocking रहा है और ऐसा ही कोई shock आपको ना लगने पाए इसलिए अभी से अपनी preparation स्टार्ट कर दीजे प्रिपरेशन के लिए कमर कस लीजे क्योंकि preparation अगर आप अभी से स्टार्ट करेंगे तब ही जाकर exams में अच्छे मांक्स ला पाएंगे फिर बात करते हैं कुछ बच्चे क्या करते हैं कि just pass हो जाते हैं written exam qualify हो जाता है सोचते हैं कि बहुत बड़ा काम कर दिया और चीक है cut off में आ गया लेकिन dear aspirants again I want to tell you something आप जितना अच्छा अपने written exam में focus करेंगे जितना अच्छा written exam में score करेंगे these marks are also going to be added in your final merit list तो interview के बाद जो आपकी final merit list आएगी उसमें भी ये marks add on होंगे और उस हिसाब से आपकी final merit list बनेगी तो ऐसा नहीं है कि written examination सिर्फ आपका cut off clear कराने के बाद इसका कोई रोल नहीं रहता आपको एक बार interview तक पहुंचा दे उसके बाद इसका खेल खतम अगर आपके mind में ऐसी कोई confusion था या ऐसे आप dilemma में अभी तक जी रहते तो इसको भूल जाए ऐसा कुछ भी नहीं है written examinations का score आपका एक बहुत major role play करता है final merit list बन माने में तो अगर आप अभी तक किसी dilemma में थे कि पढ़ाई नहीं करनी है या फिर अच्छा score नहीं करना है बस cut off clear हो जाए उतना ही काफी है तो इन सारी चीजों को भूल कर अपने exam पर focus करें और preparation अभी से start कर दीजे notification कब आएगा नहीं आएगा या exam का कब होगा इन सब चीजों को भूल कर आप अपनी तयारी पर ध्यान दीजे क्यों? क्योंकि एक होनार विद्यार थी एक सच्छा aspirant वही है जो अपनी तयारी पर focus करें ना कि exams की date पर अगर आप exams की date को goal करके अपना pattern set करेंगे study का तो कभी भी exam achieve कभी भी अपना aim achieve नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर आप exam को focus करेंगे exam के according अपना एक pattern तयारी करेंगे pattern तयार करेंगे preparation को तो definitely you are going to hit it तो आज से अपनी तयारी start कर दीजे and I am back again with our video series I hope you will subscribe our channel and don't forget to join our online batches if you are an MNS aspirant and preparing for the 21 examination Thank you my dear friends Thank you everyone आपको number 2 हमारी screens पर दिखी रहे है अगर आप MNS 21 के examination के लिए हमारा online batch join करना चाहते है तो you can contact us Thank you everyone Thank you so much for being with us